दोस्तों, अगर डुप्लीकेट कंटेंट यूज़र के सारे रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर रहा है तो गूगल की नज़र से डुप्लीकेट कंटेंट बेटर है ओरिजिनल कंटेंट से। तो ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये गूगल की स्टाफ जॉन मुलर ने बोल रहा है। तो इसी के नाते कुछ पब्लिशर दूसरे अच्छे अच्छे आर्टिकल को कॉपी कर रहा है और कॉपी करके उसको और भी बेटर कर रहे हैं, इससे उसका आर्टिकल ओरिजिनल से ज़्यादा रैंक कर रहे हैं। तो आपको भी आपके कंटेंट को protect करना चाहिए। आज इस Video में बताऊंगा आप कैसे अपने पोस्ट को बिना किसी प्लगइन से ही protect कर सकते हो। तो जानने के लिए इस Video को जरूर वॉच करें। अगर इसके रिलेटेड किसी भी डाउट हो तो नीचे कमेंट पे जरूर बताएं, रिप्लाई जरूर करूंगा। तो चलिए let's get started. तो प्रोटेक्शन का मतलब आपके साइट में कोई भी लोग कंटेंट को कॉपी नहीं कर पाएगा और दूसरे टैब पे भी नहीं खोल पाएगा। तो इसको आप कैसे कर सकते हो? तो इसके लिए आपको किसी भी प्लगइन की जरूरत नहीं है। अगर blogger यूज कर रहे हो तो, तो भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं एक स्क्रिप्ट आपको प्रोवाइड करूंगा। इस स्क्रिप्ट को आपको कॉपी कर लेना है, पूरा ऑल दबा के कॉपी करना है। अगर आप वर्डप्रेस साइट यूज कर रहे हो तो वर्डप्रेस की अपीयरेंस सेक्शन पे जाना है। डैशबोर्ड पे पहले आएंगे, अपीयरेंस सेक्शन पे जाने के बाद थीम एडिटर को खोल लेना है। तो एक चीज ध्यान जरूर रखें, थीम एडिटर को जैसे ही आप खोलेंगे तो इसके अंदर एक कोड पेस्ट करना होगा। पर जब भी ये थीम का अपडेट आएगा, नया थीम का अपडेट, तब ये रिफ्रेश हो जाएगा और आपके प्रोटेक्शन हट जाएगा। तो आपको एक प्लगइन को इंस्टॉल करना है, इंसर्ट हेडर एंड फुटर। इस प्लगइन को आप अगर इंस्टॉल करेंगे तो आपके पास कभी नहीं ये कोड जाएगा, क्योंकि वो शॉर्ट कोड के हिसाब से जब भी नया अपडेट आएगा ऑटोमेटिकली उस जगह बैठ जाएगा। तो आपको अलग से बैठाने की भी जरूरत नहीं है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आप प्लगइन से करना चाहते हैं तो प्लगइन को पहले इंस्टॉल करेंगे, इंसर्ट हेडर फुटर। ये जनरली सभी लोग ये प्लगइन को यूज करते हैं। ये डब्ल्यू पी बिगिनर्स की एक प्लगइन है। इंसर्ट लिख के सर्च करेंगे, इंसर्ट हेडर एंड फुटर्स, देख सकते हो। यहाँ पे आप कस्टमली किसी भी कोड को हेडर या फिर फुटर में लगा सकते हो। तो यहाँ पे पहले इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल जैसे ही करेंगे इसको एक्टिवेट करना है और यहाँ पे कैशे को क्लीन कर लेना है। तो यहाँ पे जैसे ही आएगा इंसर्ट हेडर एंड फुटर के सेटिंग पे जाना होगा। यहाँ पे देख सकते हो insert header and footer setting section के under insert header and footer दिखेगा। तो इसको आपको सेकेंड टैब में खोल लेना है। तो यहाँ पे आप थीम एडिटर से भी कर सकते हो। हेडर सेक्शन पे आपको जाना है और यहाँ पे उस कोड को बैठा देना है, पर अपडेट होने के बाद एक कोड हट जाएगा। तो इसलिए मैं आपको इस plugin को रिकमेंड करूंगा। तो यहाँ पे आने के बाद पेस्ट कर देना है और पेस्ट करने के बाद सेव पे क्लिक कर देना है। बस इतना ही आपको करना है, आपके पूरा कंटेंट protect हो जाएगा। तो अब इसको मैं रिफ्रेश करूंगा और यहाँ पे कोई भी बंदा आपके पोस्ट के अंदर कॉपी नहीं कर सकते, सिलेक्ट भी नहीं कर सकते, कॉपी तो दूर की बात है, कॉपी भी नहीं कर सकते। तो दोस्तों इस तरीके से आपके website की पोस्ट को protect कर सकते हो और चोरी होने से बचा सकते हो। और अगर आप blogger को यूज करते हैं तो आप blogger को खोल लेंगे, यहाँ पे blogger डॉट कॉम को खोलेंगे। blogger डॉट कॉम को खोलने के बाद इसके अंदर आपको, जैसे मैं एक साइट को ओपन कर लेता हूँ, तो यहाँ पे मैं इस ब्लॉग के अंदर एक पोस्ट है, इस पोस्ट को protect करना चाहता हूँ। तो सेम तरीके से आपको थीम सेक्शन पे जाना होगा। थीम सेक्शन पे जाने के बाद यहाँ पे इस कॉर्नर पे क्लिक करना होगा, एडिट एच टी एम एल पे जाना होगा। एडिट एच टी एम एल पे जैसे ही जाएंगे इसके अंदर आपको हेड का ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पे हेड के अंदर ठीक एक बार एंटर दबाएंगे और उस कोड को पेस्ट कर देंगे और सेव पे क्लिक कर देंगे। बस आपका काम खत्म। हेड के नीचे होना चाहिए। अगर इसको आप नहीं ढूंढ पा रहे हो तो कंट्रोल एफ दबाएंगे, यहाँ पे सर्च बार आ जाएगा, इसके अंदर आपको हेड लिखना है। हेड लिखेंगे और वो उसी जगह दिखाएगा। देख सकते हो हेड जहाँ जहाँ पे है ये ऑटोमेटिकली शो कर रहा है। तो आपको हेड उसके नीचे पेस्ट कर देना है वो कोड। तो पेस्ट हो चुका है। अब इसको रिफ्रेश करेंगे, देख सकते हो यहाँ पे सिलेक्ट भी नहीं हो रहा है और कॉपी भी दूर की बात है। तो इस तरीके से आप blogger से भी कर सकते हो। आशा करता हूँ इस Video से आपको पूरा गाइड मिला है। Video को Like करें और ऐसे ही ब्लॉगिंग से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स पाने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए, good bye and take care.